दोस्तों आप अगर फैन हैं गूगल पिक्सल के, लेकिन लाख रुपए नब्बे हजार रुपए नहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर मोटोरोला का ये मॉडल हमको क्लीन गूगल का एक्सपीरियंस देने वाला है, पिक्सल का एक्सपीरियंस देने वाला है। android 12 को जितना बेहतर से मोटोरोला शो कर रहा है, मुझे नहीं लगता कि Xiaomi और दोस्तों ओप्पो वीवो इस तरीके शो करे, क्योंकि यहाँ पर क्लीन स्टॉक एंड्रॉयड है, तो android 12 का एक्सपीरियंस हमें सेम गूगल पिक्सल वाला देखने को मिलता है। तो ये होने वाला है एक बजट में गूगल पिक्सल।
सभी ब्रांड से पहले दोस्तों यहाँ पर मोटोरोला लेके आया है स्नैपड्रैगन का 8 Gen 1 का प्रोसेसर। दोस्तों सबसे अच्छी बात क्या है कि ये प्रोसेसर मोटोरोला में आया है, और अगर आप पिक्सल के फैन हैं, ये मैं बहुत बार कह चुका हूं, आज कहने वाला हूं, पिक्सल के फैन हैं तो android 12 जितना क्लीन पिक्सल में आता है वैसे ही दोस्तों मोटोरोला में आएगा, और डिवाइसेस में हमें android 12 पिक्सल के जैसा नहीं लगेगा। तो यहां पर प्रोसेसर भी दमदार है, और उसके बाद जो एंड्रॉयड, android 12 का जो क्लीन यूआई है पिक्सल जैसा, वो भी दोस्तों यहां पर है। करेंगे Unboxing, जानेंगे चाइना की प्राइस और जानेंगे कहीं की अवेलेबिलिटी नहीं, क्योंकि कहीं पर अवेलेबल नहीं हुआ है। जैसे अवेलेबल होता है दुबई में उसकी इंफॉर्मेशन भी मैं आपको दे दूंगा। इस वीडियो में करेंगे डिटेलिंग मोटोरोला की। तो जनता लाइक तो बनता, लाख काला बनता।
दोस्तों बॉक्स हमको यहाँ पर डीएचएल का रिसीव हो गया है। बहुत ही जल्दी मुझे मंगवाना था तो मैंने डीएचएल से मंगवाया। बॉक्स खोलते ही ओ ये कुछ चाइनीज रेसिपी भी यहाँ पर आ गई है। <laughs> ये क्या था भाई, ये तेरी <laughs> चाइनीज लोगों ने कुछ अपनी रेसिपी भी डाल दी है अंदर। आहिस्ता भाई आहिस्ता। तो ये कुछ दोस्तों बॉक्स के अंदर आया है। ये एग्जैक्टली क्या है I don't know. Chinese recipe हम इसको साइड में कर देते हैं। अब तो बॉक्स यहाँ पर ब्लैक कलर का है और साइड में यहाँ पर लिखा गया है Motorola Edge X30 5G, और यहाँ पर इसकी साइडों में कुछ भी नहीं है, ऊपर की साइडों में कुछ नहीं। बैक यहाँ पर कौन सा वेरिएंट है पहले आप ये देख लीजिए। आठ जीबी की रैम और टू फिफ्टी सिक्स नहीं one twenty eight G B internal storage वाला। और इसके बैक साइड में कुछ नहीं, इसके बैक साइड में लेनोवो को मेंशन किया गया है, जैसे कि मोटोरोला अब लेनोवो के अंडर चला गया है। डॉल्बी एटमॉस का यहाँ पर कुछ और डिटेलिंग दी गई है। खैर अब इस रैपर से इसको रिमूव करते हैं। ओके, कटर से यहाँ से मैं थोड़ा सा कट लगा दिया है। अब दोस्तों यहाँ से रैपर को रिमूव करते हैं हम। दोस्तों सील ब्रेक कर दी है, तो अब क्या बोलेंगे हम, टेन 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 टेन। क्या बात है भाई, क्या बात है। सबसे ऊपर यहाँ पर मोटोरोला का फोन एक मिनट के साइड में रखते हैं, थोड़ा सा सस्पेंस बरकरार रखेंगे डिजाइनिंग का। बॉक्स कंटेंट की बात हम पहले कर लेते हैं। यहाँ पर एक लेट आती है, उसके अंदर यहाँ पर कुछ पेपर वर्क्स हैं, सिम पिन भी है यहाँ पर साइड में। ओके, मॉडल का भी यहाँ पर नाम लिखा गया है, साइड में कर देते हैं। उसके बाद केस, केस की क्वालिटी कैसी रहेगी। Not bad दोस्तों, डिसेंट क्वालिटी का केस है और केस के साइडों में हमें यहाँ पर थोड़ा सा अलग डिज़ाइन दिया जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एडेप्टर कितने वॉट का होगा, आपका सवाल, सवाल अच्छा है आपका, जवाब भी मेरे ख्याल में अच्छा होगा। यहाँ पर 68 वॉट का अडेप्टर टाइप सी वाला है दोस्तों। उसके बाद केबल जो होगी सी टू सी, एक बार मैं आपको दिखा दूं, जी हाँ यहाँ से ही नजर आ रहा है केबल, जिसकी क्वालिटी काफी अच्छी है और दोनों साइड सी टू सी है। और दोस्तों बॉक्स में कुछ भी नहीं, बॉक्स पूरा खाली है। अब दोस्तों लेट को यहाँ से रिमूव करते हैं हम स्लोली स्लोली, बिल्कुल स्लोली। इसको करना है मुझे रिपैक। ओके फाइनली हम इसको रिमूव करने में सफल रहे। वाह वाह, ओ भाई वाह, क्या सॉफ्ट सॉफ्ट मैट फिनिश। ओ भाई क्या बात है, क्या तो बात है, क्या तो लुक आया है दोस्तों। यहाँ पर स्टिकर्स को भी रिमूव कर देते हैं जो हमारी शाइनिंग को हमसे दूर कर रहे हैं, तो रिमूव कर देते हैं। अब दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ क्लीन व्यू मिल रहा होगा Motorola Edge thirty X thirty, Motorola Edge X thirty का लुक में दोस्तों ये काफी अच्छा लग रहा है, काफी प्रीमियम टच में, बहुत सॉफ्ट। तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं, हल्का सा वाइब्रेट आया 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 और ये आया मोटोरोला का लोगो। जब तक दोस्तों लोगो आ रहा है तब तक हम फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो यहाँ पर थोड़ी सी निराशा होगी। पावर का बटन बहुत ही ऊपर दिया गया है, वॉल्यूम अप एंड डाउन और पावर बटन बहुत ज्यादा हाइट में ऊपर हैं, निराशा हो गई। ऊपर एक वॉइस कैंसिलेशन माइक है, अच्छी बात है। साइड में दोस्तों एक पावर ऑन ऑफ का बटन है। ओके नहीं, ये दोस्तों पावर ऑन, ऑन ऑफ का बटन यहाँ पर है। ये एक मोटोरोला का एक बटन आता है शॉर्टकट्स के लिए, उसकी बात हम आगे करेंगे। नीचे दोस्तों यहाँ पर टाइप सी की कनेक्टिविटी, स्पीकर ग्रिल, स्पीकर नीचे ही है, एक ही स्पीकर नीचे ही दिया है। और उसके बाद यहाँ पर सिम ट्रे है। सिम ट्रे दोस्तों अगर हम देखें तो यहाँ पर ये ड्यूल है कि हाइब्रिड है। जी हाँ दोस्तों, आप मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ दो सिम कार्ड ही लगा सकते हैं। आ गए दोस्तों हम इसकी वेलकम स्क्रीन में और सीधा ही ये चाइनीज लैंग्वेज में गया है, लेकिन आपको यहाँ पर इंग्लिश, सिर्फ इंग्लिश, इंग्लिश लैंग्वेज का सपोर्ट मिलता है। आ गए दोस्तों हम इसकी होम स्क्रीन में, क्या तो बात है। मैं दोस्तों कहूँगा कि ये बिल्कुल हमको गूगल पिक्सल वाली फीलिंग यहाँ पर दे रहा है, क्योंकि android 12 जितना अच्छे से गूगल पिक्सल देता है, MIUI हो या फिर कोई और ब्रांड का android 12 हो, उतना अच्छा क्लीन व्यू नहीं देगा जो गूगल पिक्सल दे रहा है। यहाँ पर मोटोरोला की तारीफ करनी पड़ेगी, जो android 12 की अपडेट्स हैं, जो लुक एंड फील है android 12 का, वो मोटोरोला एग्जैक्टली वैसे दे रहा है। उसके बाद दोस्तों गूगल यहाँ पर कंप्लीटली परफेक्टली चल रहा है। अगर आप चाइना से इंपोर्ट करते हैं, दुबई में अवेलेबल नहीं हुआ है, चाइना से भी इंपोर्ट करते हैं तो आप इसको गूगल के सारी एप्लीकेशंस आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं, इसको रन कर सकते हैं। बाकी चाइनीज एप्लीकेशन सब यहाँ पर अनइंस्टॉल हो जाएंगी, बड़े ही आराम से आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अब हम कुछ और फीचर्स की बात करते हैं। अब दोस्तों क्विक स्पेसिफिकेशंस की बात करें, आपकी स्क्रीन में यहां पर सभी डिटेल्स आ गई होगी। जो सबसे बड़ा फीचर आपको पता ही है वो है दोस्तों स्नैपड्रैगन का 8 Gen 1 का प्रोसेसर। इसका एंटूटू स्कोर बहुत ज्यादा है, उसकी स्कोरिंग भी हम देख लेते हैं। जो स्क्रीन का साइज है दोस्तों वो 6.7 इंच का हमको यहां पर देखने को मिलता है। ओलेड, ओलेड की स्क्रीन है, 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, वो भी मैं आपको आगे चल के दिखाने वाला हूं। कैमरे दोस्तों यहाँ पर रियर साइड में तीन कैमरे दिए गए हैं, 50 मेगापिक्सल, 50 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। दोस्तों ये वाला फीचर हो सकता है कि ज्यादा लोगों को पसंद ना आए।
और दोस्तों
यहाँ पर ऑप्शन रिफ्रेश रेट का जो ऑप्शन दिया जाता है वो यहाँ पर सिर्फ दो, या तो बेस 60 हर्ट्ज या तो 144 हर्ट्ज। यहाँ पर 120 और 90 रखने का नहीं है। अगर आप फुल में जाते हैं तो आपको ये याद रहे कि इसकी बैटरी भी उस लेवल से जाने वाली है। हमने यहाँ पर रिफ्रेश रेट जो है वो रख दिया है 144 हर्ट्ज का। उसके बाद स्मूथनेस यहाँ पर काफ़ी स्ट्रांग हो गई है, फास्ट देखिए आप रिस्पॉन्स देखिए, चिपसेट भी इसमें दमदार है, डिस्प्ले तो और ज़्यादा दमदार होने वाली है। अब एनटूटू जो कि सबसे ज़्यादा स्कोर एंड्रॉइड के वर्ल्ड में आने वाला है वो दोस्तों यहाँ पर आने वाला है। टेस्टिंग स्टार्ट हो चुकी है, क्या स्कोर आएगा वो थोड़ी देर में हमें मालूम पड़ जाएगा। कंपनी ने क्लेम किया है, ब्रांड ने क्लेम किया है 1 मिलियन 10 लाख आएगा कि नहीं आएगा वो हम देख लेते हैं। ओ दोस्तों निराशा थोड़ी सी हो गई, यहाँ पर जो स्कोर है वो काफी कम है 1 मिलियन से, लाइक यहाँ पर कुछ 60-70,000 कम आए हैं। दोस्तों बेंचमार्क स्कोरिंग यहाँ पर आपके सामने है, सिंगल कोर 1192, उसके बाद मल्टी कोर यहाँ पर 3340। यहाँ पर हम फिलहाल जो कंपेयर करेंगे तो कंपैरिजन में ये सबसे ऊपर यहाँ पर स्कोर इसको मिला है। यहाँ पर S21 Ultra से इसको ज़्यादा स्कोरिंग हमें बेंच मार्किंग में मिला है। अब दोस्तों यहाँ पर कैमरा शॉट की बात करें, जो कि मैं लो लाइटिंग में, बाहर शाम हो रही थी, शाम के वक्त में दोस्तों जो इसने पिक्चर ली है, मैं कहूँगा नो डाउट, पीछे डिटेलिंग देखिए यहाँ पर फेस में भी डिटेलिंग है और यहाँ पर दरख्त की डिटेलिंग भी मुझे काफ़ी ठीक नज़र आई है। यहाँ पर कुछ और सेल्फी है। सेल्फी कैमरा दोस्तों फोटो में मुझे काफ़ी बेहतर नज़र आया। उसके बाद अगर हम वीडियो की बात करें,
शाम का वक्त हो रहा है, यहाँ पर छः बज रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पर रात होने का समय है। और मैं तो मैं कहूँगा दोस्तों रात के लो लाइटिंग में इसका कैमरा जो सेल्फी का है मैं कहूँगा काफ़ी ठीक है। डिटेलिंग रियर का कैमरा दोस्तों वीडियोग्राफी में रियर का कैमरा मुझे ज़्यादा बेहतर लगा है। सेल्फी में मुझे सेल्फी वीडियो में और सेल्फी किसमें फ़ोटो में मुझे सेल्फी फ़ोटो ज़्यादा बेहतर नज़र आई है। ठीक है, कैमरा मैं कहूँगा ओके।
तो एक फ्लैगशिप डिवाइस है और आपने फिंगरप्रिंट साइड में दिया है, डिस्प्ले नहीं दिया है, और वो भी इतना ऊपर। नॉर्मली आप ऐसे पकड़ोगे तो आपको एक हाथ तो ऊपर लेके जाना पड़ेगा। यहाँ पर फिंगरप्रिंट तो दोस्तों नो डाउट फिंगरप्रिंट तो ज़बरदस्त है, आपके सामने है बिल्कुल। 10 आउट ऑफ 10 इसके फिंगरप्रिंट सेंसर के लिए 10 आउट ऑफ 10, लेकिन इन डिस्प्ले होना चाहिए था। फेस अनलॉक मैं हूँ बिल्कुल सामने, पावर बटन दबाया, ओके। फेस अनलॉक मैं हूँ बिल्कुल सामने, पावर बटन दबाया। हम्म, थोड़ा सा स्लो है दोस्तों यहाँ पर। हम्म नेगेटिव जो वाइब्रेट है दोस्तों स्पीकर का, वो पूरे बैक बॉडी में हमें फील हो रहा है वाइब्रेशन। साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है, लेकिन वाइब्रेट ये बैक बॉडी में ज़्यादा, हाथों में ज़्यादा फील हो रहा है। ये बात मोटोरोला जी अच्छी नहीं है। चाइना में जो इसकी प्राइस रखी गई है वो मात्र दिरहम के मुताबिक साढ़े सत्रह सौ, सत्रह सौ पचास दिरहम के आसपास इसकी प्राइसिंग रखी गई। इंडियन करेंसी आपकी स्क्रीन में यहाँ पर होगी, उसमें ये सब चीज़ें देना काबिल तारीफ मैं कहूँगा। उम्मीद करते हैं दुबई में भी, इंडिया में भी बहुत जल्दी मोटोरोला इसको लॉन्च कर दे। बाकी दोस्तों आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जनता लाइक तो बनता, लाल को काला बनता।